छोटे बच्चों के अंदर नाक बंद होने की समस्या है, बार बार उनका अगर नाक बंद हो रहा है, स्टफी नोज की समस्या है, उनको नाक से सांस आने में तकलीफ होने लग जाती है, उसकी वजह से वो मुंह से सांस लेते हैं। ये समस्या अगर कॉमनली बच्चों के अंदर है तो इसका होम्योपैथिक मेडिसिन के माध्यम से कैसे समाधान हो सकता है, कौन सी मेडिसिन किस कंडीशन में आप अपने बच्चे को दे सकते हैं, इसकी तमाम जानकारी इस वीडियो में शेयर करेंगे, तो इसको लास्ट तक जरूर देखिएगा। मैं हूं डॉक्टर रामदेव लमोरिया, जोधपुर राजस्थान इंडिया से एक होम्योपैथी कंसल्टेंट, और आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Paras Homeopathy में। जनरली ठंड के मौसम में या जब टेम्परेचर चेंज होता है तो बच्चों के अंदर सर्दी खांसी जुकाम की समस्या होती है। उसके साथ में कुछ बच्चों को नाक बंद होने की ज़्यादा समस्या रहती है, बार बार उनका नाक बंद होता रहता है। और छोटे बच्चे होते हैं, हमारे को बता नहीं पाते कि मेरा नाक बंद है या ये समस्या है, वो या तो बेचैन हो जाते हैं, चिड़चिड़े हो जाते हैं, या फिर जब आप फीड करते हैं, माँ का दूध पीते हैं तो वो बार बार उसको जो निपल को होते हैं हटा के मुँह से सांस लेने की कोशिश करते हैं, या खाना खाते हैं तो एकदम से रुक जाते हैं। ये समस्या अगर आपके बच्चे के अंदर, तो आपके बच्चे को हो सकता है नाक बंद की समस्या हो, या जब बच्चा रात को सो रहा है या दिन में सो रहा है तो मुंह से सांस लेता रहता है, या फिर आपके बच्चे के नाक से जब सांस ले रहा होता है तो लंबी लंबी तेज़ तेज़ आवाज़ें आती हैं, तो आप डर जाते हैं कि बच्चे को क्या हो गया, क्योंकि बच्चा बता नहीं पाता है। तो आपको इन चीज़ों को नोटिस करना होता है कि बच्चे की क्या समस्या चल रही है। अगर आपके बच्चे का पार्शियली Nasal Blockage हो तो छोटी हल्की हल्की आवाज़ें आपको आती रहती रहेगी, या फिर आपके बच्चा मुँह से मुंह खोल के सांस ले रहा है, इसका मतलब नाक बंद है, या फिर आपके बच्चे के गले के अंदर कोई तकलीफ हो रही है, क्योंकि बार बार मुंह से सांस लेगा तो उसके गले में तकलीफ रहने लग जाती है, टॉन्सिल की प्रॉब्लम होने लग जाती है। तो ये चीज़ भी नोटिस करने वाली है कि कहीं ना कहीं आपके बच्चे को नाक से समस्या तो नहीं है। अगर मान लीजिए नाक की समस्या, तो आप क्या करते हैं, बार बार उसको दवाइयाँ देते हैं, एंटी एलर्जिक देते हैं, एंटीबायोटिक्स देने की कोशिश करते हैं, नेजल स्प्रे देते हैं, कुछ ऐसे स्टीम देते हैं जिसकी वजह से कुछ टाइम के लिए नाक खुल जाता है, फिर नाक बंद हो जाता है। तो अगर ऐसी समस्या तो आप होम्योपैथिक मेडिसिन की हेल्प ले सकते हैं, क्योंकि होम्योपैथी की जो मेडिसिन होती है बच्चे को किसी तरीके का कोई साइड इफेक्ट नहीं करती है, वो आप आसानी से भी दे सकते हैं। छोटे बच्चे होम्योपैथिक मेडिसिन को आसानी से ले लेते हैं और आप बहुत सारे साइड इफेक्ट से बच सकते हैं। और बच्चा जो बार बार बीमार पड़ता है उसके अंदर ये मेडिसिन इम्यूनिटी देती है, उनको रोग प्रतिरोधक क्षमता देती है, उसकी वजह से वो बार बार बीमार पड़ने से रुक जाते हैं। तो बच्चे के अंदर, आपके बच्चे में स्टफी नोज, नाक बार बार बंद हो रहा है, स्टफ हो रहा है, तो आप होम्योपैथी मेडिसिन की हेल्प जरूर लीजिएगा। तो चलिए बात करते हैं कुछ कॉमन मेडिसिन की जो जनरली यूज की जा सकती है बच्चों की नाक बंद के अंदर। तो सबसे खास मेडिसिन है सेम्बुकस नाइग्रा। सेम्बुकस नाइग्रा के अंदर नाक आपकी सूखी रहती है, लेकिन ऐसा लगता है कि नाक से बिल्कुल भी सांस नहीं आ रहा, बच्चे को बिल्कुल बंद हो गई है, उस कंडीशन के अंदर सेम्बुकस नाइग्रा का इस्तेमाल किया जा सकता है। बच्चा बार बार नर्सिंग कर रहा है, जैसे फीड कर रहा है, तो बार बार उसको छोड़ देता है मुंह से सांस लेने के लिए, तो इस कंडीशन में सेम्बुकस नाइग्रा बहुत अच्छी मेडिसिन है।
सेकेंड मेडिसिन जिसके बारे में हम चर्चा करना चाहेंगे वो दोस्तों आर्सेनिक एल्बम। देखा यह जाता है कि जब भी टेम्परेचर वेरिएशंस होता है या सर्दी जुकाम की कंडीशंस होती है, बच्चे में नाक बंद हो जाता है, नाक से पानी आना स्टार्ट हो जाता है, नाक के अंदर चिड़चिड़ापन, उसको बच्चे को चिड़चिड़ापन आने लग जाता है, बार बार नाक को एकदम से छेड़ने की कोशिश करेगा, नाक से वो है इरिटेशन की वजह से नाक अगर नाक बंद रहता है तो उसमें आर्सेनिक एल्बम सबसे बेस्ट मेडिसिन है। इसकी एक बूंद आप माँ के, छोटा बच्चा है, छः महीने से छोटा है, तो एक बूंद आपकी माँ के दूध के अंदर चम्मच में दूध निकाल के उसमें डाल के आप दे सकते हैं। दिन में तीन बार देंगे, आसानी से दो या तीन दिन देंगे, चार दिन देंगे, तब तक बच्चा ठीक हो जाता है। अब एक मेडिसिन आपको और बताना चाहूँगा, वो मेडिसिन है नक्स वोमिका। अगर बच्चे की कोई पेट से संबंधित समस्या, पेट को आफरा आ रहा है, गैस बन रही है और साथ साथ में जुकाम भी लगी हुई है, नाक से उनका नाक बंद रह रहा है, तो आप नक्स वोमिका का इस्तेमाल कर सकते हैं। या जो फीडिंग मदर्स है, लैक्टेटिंग मदर्स है, उसको पेट से संबंधित कोई समस्या है, उसकी वजह से बच्चे के अंदर भी ये तकलीफ हो रही है, माँ को जुकाम लगी हुई है, बच्चे को भी जुकाम लग रही है, बच्चे का नाक बंद हो रहा है, तो उस कंडीशन में नक्स वोमिका बेस्ट मेडिसिन है। अब आप सोच रहे होंगे कि छः महीने बाद तो हम बहुत सारी चीज़ें दे सकते हैं, लेकिन छः महीने से छोटे बच्चे को कैसे दें? छोटे महीने छः महीने से छोटे बच्चे को देने का सबसे अच्छा तरीका ये रहता है कि माँ का जो दूध होता है उसको दूध को निकालने से पहले जो स्टील की चम्मच होती है, आप गैस के ऊपर उसको अच्छी तरीके से गर्म कर लीजिएगा, उसके बिना हाथ टच किए हुए उसको ठंडा कीजिए, फिर माँ का दूध डायरेक्ट उसमें निकालिएगा और उसमें एक बूंद दवा की आप डाल दीजिएगा। एक बूंद एक चम्मच पानी के अंदर, सॉरी दूध, माँ के दूध के अंदर डाल के बच्चे को पिला सकते हैं। यानी किसी भी तरीके का कोई उसके अंदर इन्फेक्शन के चांसेस नहीं होते हैं, तो बच्चे के लिए वो सबसे सेफ रहता है। तो ये जो प्रक्रिया दो से तीन बार दिन में आप कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये जानकारी आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए कर पाए तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। मिलते हैं नई जानकारी और नई वीडियो के साथ। फ्रेंड्स धन्यवाद।